नमस्कार, मैं मिथिलेश कुमार dangi और स्वागत है हमारे channel पे। हमारे channel का मकसद ही यही है कि हमारे जो भी मुंबई में समाज हैं, झारखंड के परदेसी मजदूर जो हैं, कहीं ना कहीं अपनी रोजी रोटी के लिए मुंबई आते हैं या कोलकाता, दिल्ली, बंगाल, कहीं और भी राज्य में जाके अपना रोजी रोटी के लिए आ, कमाने खाने के लिए जाते हैं। लेकिन अक्सर ये घटना सुनने को मिलता है, कभी कोई बीमारी से, कभी कोई एक्सीडेंट से किसी न किसी का मृत्यु हो जाता है और उसके परिजनों को बहुत सारे परिश्रम का आ, सामना करना पड़ता है। एक केस यहाँ पे ही आया हुआ है। हम लोग हैं Nalasopara मुंबई में और दो दिन से हमारे राणा समाज के अध्यक्ष और भी इनके जो पूरी टीम है वो सारे लोग यहाँ पे दो दिन से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं और आज हम लोग यहाँ पे शमशान में आए। तो ज़्यादा मैं डायरेक्ट लेके चलते हैं हमारे आ, जो राणा समाज के अध्यक्ष हैं कामदे कामदे राणा जी, स्वागत है आपका।
आप सभी को नमस्कार। आज हम लोग यहाँ पे टंडवा, चतरा डिस्ट्रिक्ट का टंडवा प्रखंड से एक कन्हैया राणा का दुखद मृत्यु हुआ है, जिसके उपलक्ष्य में हम लोग आज यहाँ पे सब जमा हुए हैं। और हम लोग सभी लोगों से, प्रवासियों से यही उम्मीद रखते हैं कि एकत्रित हों और इकट्ठा हों कि हम लोग सुख दुख में सभी को साथ सहयोग कर सके और एक साथ मिलके हम लोग दुखद परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सके।
बहुत बहुत धन्यवाद। भैया से और भी जानकारी लेंगे, लेकिन हमारे साथ एक और समाज सेवी हैं, भैया से जानकारी लेते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम रामस्वरूप राणा है।
हाँ।
मैं इधर वसंत नगरी में रहता हूँ और ये कन्हैया जी का अचानक इस तरह का घटना सुनने के बाद बहुत दुख व्यक्तित हुआ हमारे समाज के लोगों का। और हम लोग उम्मीद करते हैं कि हमारे समाज हो या संस्था के माध्यम से जो भी किसी का किसी का सुख या दुख में किसी प्रकार का अगर हो तो संस्था में मिले, संस्था को जानकारी दें, संस्था आपको हर तरह से सहयोग देने के लिए तैयार है।
चलिए, इसी तरह से हमारे एक संस्था के एक और जाने माने एक चेहरे हैं जिनसे हमारी मुलाकात फर्स्ट टाइम हो रहा है, लेकिन काफ़ी अपने समाज के लिए एक्टिव रहते हैं। भैया क्या नाम हुआ आपका?
मेरा सुरेश राणा नाम है। मैं यहीं एवरसाइन सिटी वसई में रहता हूँ। इनको मतलब हम लोग को मेरी मैं महाराष्ट्र का अध्यक्ष हूँ RBBS का। हमको मालूम गिरा तो कल सुबह से लेकर के मैं हॉस्पिटल से लेकर के पुलिस चौकी से लेकर के और ख़ास करके Nalasopara का पुलिस चौकी से हमको बहुत सहयोग मिला। और यहाँ तक कि हमें झारखंड में झारखंड गवर्नमेंट से लेबर कॉन्ट्रैक्ट भी बहुत कोशिश किया, खाली दिन भर आश्वासन ही मिलते रहा। हाँ आप पैसा भेजते हैं, आप पैसा भेजते हैं, ग्यारह बजे खुलेगा, ये खुलेगा, नहीं तो हम लोग कल ही यहाँ पे अंतिम संस्कार कर दिए रहते। हम लोग यहाँ राणा विश्वकर्मा सेवा समिति, हमारी RBBS।
ऑल इंडिया की टीम है और हम लोग मुंबई में, मुंबई से झारखंड तक जहाँ तक हम लोग को अगर खाली खबर मिलता है कि हमको, हम लोग का ऐसा ऐसा कुछ हो गया है, किसको हेल्प करने का है या कोई भी चीज़ के बारे में, तो हम लोग जान जी धन लगा करके हमारी संस्था सहयोग करती है। और रह गई झारखंड गवर्नमेंट का, तो झारखंड गवर्नमेंट से हम लोग को खाली आश्वासन ही दिया गया और कुछ भी नहीं मिला।
जी, जैसे कि सर ने बताया कि झारखंड सरकार के द्वारा एक, हम भी बहुत सारे एडवर्टाइज़र देखे हैं कि प्रवासी मजदूर को अगर बाहर कुछ हो जाता है तो उनको सहयोग मिलता है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे संस्था हैं, मैं भी बहुत सारे संस्था से जुड़ा हूँ और ऐसे अक्सर हर महीने में एक दो केस आते हैं, लेकिन आज दिन तक किसी भी व्यक्ति को, किसी भी मृतक व्यक्ति के घर वाले को, किसी को भी कोई पैसा नहीं मिला है, ये भी हम मैं जानता हूँ। अब यहाँ पे परिजन के एक साढ़ू जी हैं, अ, क्या नाम था जिनका देहांत हो गया?
उनका नाम था कन्हैया लाल राणा।
और उनका उम्र क्या होगा?
उम्र 28 साल का था वो।
उनका बच्चा वगैरह?
उनका एक छोटी सी बच्चा है और उनका एक परिवार यहीं पर ही दोनों मिलके Nalasopara में रहते थे।
अच्छा, बच्चा, बच्चा कितने साल का है?
और कुछ दिन से डेढ़ साल का है।
अब आप सोच सकते हैं कि बच्चा डेढ़ साल का है और यहाँ पे अपनी रोजी रोटी के लिए, अपना पेट भरने के लिए अपने गांव से बाहर कमाने के लिए आया और यहाँ पे आज उसकी मृत्यु हो जाती है। अब मैं यहाँ पे एक मैसेज देना चाहूँगा कि प्रदेश में आके मृत्यु होती है और यहीं पे उनका दाह संस्कार करना पड़ता है। आप सोच सकते हैं कि झारखंड में बेरोज़गारी किस, अ, चरम को छू रही है कि आज बाहर आने के बाद भी उनके पास ऐसा। हाँ, एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगा भैया लोग से कि यहाँ पे हैं और भी, अ, इनको भी देख रहा हूँ मैं। अच्छा, अ, आप ही बताइए कि ये म-, कितना दिन हो गया इनका मृत्यु होके?
मृत्यु होकर के तीसरा दिन है।
आज, आज तीसरा दिन है और तीसरा दिन में आज जलाने के लिए आए हैं। तीन दिन क्यों रुका यहाँ पे?
तीन दिन कैसा है कि यहाँ हम लोग क्या, एक तो मामला है कि यहाँ का गवर्नमेंट के हिसाब से चलना पड़ता है, दूसरी बात है कि हमारे संस्था के लोगों को जानकारी लेट से मिली है और हम तो यही उम्मीद करते हैं।
हम्म। हम्म।
झारखंड सरकार भी लेट किया है।
अच्छा अच्छा, झारखंड सरकार से भी हमें उम्मीद रखे थे, तो लेकिन झारखंड सरकार वो भरोसा दे करके हम लोग को कोई मदद नहीं किया गया,
वो बोला कि।
हम्म।
इसके लिए लेट हुआ। इसके लिए हम लोग ये संस्था के मिल करके इसका अंतिम संस्कार करवा रहे हैं।
झारखंड सरकार ने हमको मतलब पैसे के चलते हम लोग इंतजार में रह गए,
यानी कि झारखंड सरकार यहाँ पे एक दिन का काम था वो हो गया, लेकिन झारखंड सरकार द्वारा आश्वासन दिया गया कि उनके खाते में पैसा चला जाएगा, उनके खाते में पैसा चला जाएगा, लेकिन नहीं आया।
उसके लिए एक दिन रास्ता रुकना पड़ा।
आज जाके ये सभी जितने भी लोग हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। अ, भैया कैमरामैन से चाहूँगा कि जो लोग यहाँ पे जुटे हैं सभी लोग, सभी लोग को चेहरा दिखाएं कि ये सभी लोग मिल के और हमारे बहुत सारे संस्था के जो अभी यहाँ नहीं पहुँच पाए हैं वो लोग भी सहयोग किए हैं। हमारे पास भी कुछ पैसा आया है वो अभी आप लोगों को बताएंगे। बहुत सारे लोग हैं, सभी लोगों ने मदद किया है और सभी के मदद से, सभी के मदद से आज यहाँ पे इसकी, अ, बॉडी को जलाया गया है और पत्नी और बच्चा है उनको घर भेजेंगे और इसकी अस्थि को घर भेजेंगे। हमारे पास हैं एक सुमन रजक जी जो हमेशा समाज के साथ रहते हैं और काफ़ी समय दिए हैं। और मैं चाहूँगा कि आप अपने जो प्रवासी मजदूर हैं, काफ़ी लोग हैं कि जुड़ते नहीं हैं, कोई भी संस्था से जुड़ते नहीं हैं, और ऐसा घटना घटता है तब लोग कुछ जानकारी नहीं होती है, उस कारण भी लेट होता है, दिक्कतें होती है, बहुत सारे पैसे भी खर्चे हो जाते हैं जानकारी ना होने की वजह से। आप जो प्रवासी मजदूर हैं उनको संस्था से जुड़ने के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं सबसे पहले मिथिलेश जी आपके चैनल को धन्यवाद करता हूं और यहाँ जितने लोग इस मुसीबत में कन्हैया लाल के परिवार के साथ खड़े हुए उन सभी लोगों को धन्यवाद देता हूं और राणा समाज के सभी कार्यकर्ता बंधु को धन्यवाद देता हूं कि तीन दिन से वो लोग यहाँ पे परेशान हैं। और जितने भी मुंबई में हमारे झारखंड के प्रवासी भाई लोग बहन लोग रहते हैं उनसे सादर आमंत्रित करता हूं कि लगभग मैं अपने Facebook पे 25 संस्थाओं का नाम लिखा हूं, 25 संस्थाओं के मेंबर्स का नाम लिखा हूं, उनके अध्यक्ष का नाम लिखा हूं। और मुंबई महानगर इतना बड़ा है कि किसी भी एक संस्था के बूते की बात नहीं संभालना। और आप जिस किसी भी एरिया में रहते हैं, मैं चाहता हूँ कि उस एरिया में जो भी संस्था आपको नज़दीक पड़ता है उस संस्था में आप जुड़े रहे, चाहे वो कोई भी संस्था हो। सभी हमारे झारखंड के हैं, हम लोग लगभग सभी झारखंड की जितने भी 25 संस्था हैं उनके सारे लोगों से हमारी जान पहचान है। और मैं सभी से आमंत्रित करता हूं कि किसी न किसी संस्था से आप जुड़े रहिए। कोई ज़रूरी नहीं कि राणा समाज से जुड़े रहिए, राणा समाज के लोग भी हमारी मदद करते हैं, एक दूसरे समाज की मदद करते हैं। हम सभी लोगों को एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करके सभी का मदद करते हैं। और हम यही आशा करते हैं कि ऐसी घटना जब भी हो, आपको कभी भी कहीं भी रात को जानकारी मिले, दिन को जानकारी मिले, किसी वक्त भी जानकारी मिले, किसी भी परिवार के साथ आप खड़े होइए। इसी यही मैं आपसे आपसे आग्रह करता हूँ, निवेदन करता हूँ कि आप खाली पता चले कि मुंबई में किसी भी कार्यकर्ता या किसी भी भाई के साथ दुख तकलीफ हो, वहाँ सिर्फ आप खड़े रहिए, आपका तो निवारण होना ही है। यहाँ पे जब दस लोग मिलते हैं तो दस तरह की उनके पास जानकारी होती है, दस तरह के लोग होते हैं। आप कहीं घर से बाहर नहीं निकलते, आपको कोई जानकारी नहीं होती। जब दुख मुसीबत पड़ता है आपके ऊपर, आप बेचैन हो जाते कि इस दुख की घड़ी में हम कहाँ जाएँ, क्या करें, नहीं करें। इसी प्रकार से कई घटनाएँ हुई है। हम लोग केम हॉस्पिटल में भी थे, तब भी मैं देखा था कि वो लड़का को स्टॉप से जल गया था, उसको कुछ नहीं सूझा तो ड्रम में उठा के उसको डाल दिए थे। और वो बोला भैया मैं तीन दिन से परेशान हूँ और आप लोग नहीं आते तो मैं क्या करता, मुझे कुछ समझ में नहीं आता। तो इस प्रकार से आप लोग किसी न किसी संस्था से जुड़िए। धन्यवाद।
दोस्तों, मैं भी अंत में यही मैसेज देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो परिजन जो जिनकी मृत्यु हुई उनका एक साढ़ू जी लंबे से आए हुए हैं। बाकी ये जितने लोग हैं सभी लोग समाज के व्यक्ति हैं और सभी लोग कहीं ना कहीं झारखंड के अलग अलग कोने से हैं और यहाँ पे सब रोजी रोटी के लिए आए हुए हैं। और ऐसी जब कोई घटना घटती है तो अपना समय निकाल के सभी लोग यहाँ पे जमा होते हैं। उसी तरह से हमारे तरफ से भी एक मैसेज रहेगा कि जैसे सुमन जी ने कहा कि आपके नज़दीक में कोई भी संस्था हो, एटलीस्ट उस संस्था से जुड़ के रहें, समाज से मिल के रहें। कहीं भी झारखंड का कोई मीटिंग होता है वहाँ पे मिले। बहुत सारे भाई लोग हैं घर से बाहर नहीं आते हैं, जो और जहाँ रूम पे रहते हैं या काम पे रहते हैं बाहर नहीं आते हैं, उनको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज नहीं होता है। और जब ऐसी कोई परिस्थिति आती है तो उस परिस्थिति में अनाप शनाप गलतियाँ करते हैं और मुसीबत में पड़ते हैं। तो मैं भी यही मैसेज देना चाहूँगा कि कोई भी संस्था हो उस संस्था से ज़रूर आप लोग मिले। अंत में को यहीं पे एंड करते हैं और आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने झारखंड के लोगों को जोड़ने की कोशिश करें।
इस वीडियो में।
आपको हर जानकारी इस चैनल पे मिलेगा और आप संस्था कहीं का भी हो उस संस्था से आप ज़रूर जुड़े। नमस्कार नमस्कार दोस्तों। और अंत में मैं एक बार कहना चाहूँगा, जितने भी लोग हमारे सोशल मीडिया के लोग जितने भी सहयोग करते हैं उन सभी को दिल से धन्यवाद। इसी तरह से सहयोग करते रहे, क्योंकि एक अकेला इंसान कोई कुछ नहीं कर सकता है, लेकिन आप सभी के मदद से जो भी कुछ कर पाता हूँ आप सभी का ही उसमें सहयोग है और आप लोगों की ही वजह से किसी का मदद कर पाता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।
आपको।